हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का आपके अपने इस YouTube channel पर। दोस्तों, ये वीडियो भी आप लोगों के लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले है, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपको 10 सवालों के जवाब देने वाला हूँ। या कह सकते हैं कि 10 ऐसी बातें जो आपको एक घर को बनाते समय हमेशा ध्यान में रखनी होती है या साइट पर काम कराते समय आपको ये चीज़ें सुपरविजन के तौर पर पता होनी चाहिए। अब यहाँ पे ये 10 सवाल जो मैं कह रहा हूँ, ये मैंने आप ही लोगों में से काफ़ी सारे लोगों ने मुझसे पूछे हैं, जैसे कि कमेंट के माध्यम से लोगों के सवाल आते हैं, कुछ कमेंट आती हैं ऐसी जो मुझे लगता है कि उनके रिप्लाई या उनके जवाब हर एक को पता होना चाहिए साइट पे काम कराते समय, इसीलिए मैंने कुछ ऐसे दस सवाल उठाए हैं जो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। सो प्लीज़ वीडियो का एंड तक देखना, क्योंकि मैं एक एक सवाल के जवाब आपको देने वाला हूँ। साथ ही साथ कोशिश करूँगा कि मैं वो चीज़ आपको प्रैक्टिकल ऑन साइट भी दिखा पाऊँ। तो अगर वीडियो अच्छी लगे वीडियो लाइक भी कर देना और साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब भी आप कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे, जो सवाल है वो ये है कि जब हम एक घर को बनाते हैं तो हमारे घर में जो हम Beam देते हैं, Plinth Beam, आपने देखा होगा Plinth Beam दिया जाता है, तो उस Beam का जो साइज रहता है, जैसे कि हम एग्जाम्पल के तौर पर मान लेते हैं कि नौ बाई बारह इंची का कोई घर में Beam दिया जा रहा है, जो कि Plinth Beam की ही बात कर रहा हूँ मैं। अब उसमें क्या रहता है कि कुछ जगह हमारे घर में ऐसी होती हैं जैसे कि पार्टीशन वॉल होती हैं, जैसे कि साढ़े चार इंची के चार इंची की दीवार आप देते हैं, जिसमें कोई छः इंची सॉरी चार इंची की दीवार कोई छः फीट होती है, पाँच फीट होती है, चार फीट होती है। पार्टीशन वॉल जैसे कि रूम की, सॉरी स्टोर रूम की हो गई या टॉयलेट की, बाथरूम की, पूजा घर की, तो क्या उसके नीचे जो Beam दिया जाता है वो भी हमें नौ बाई बारह इंची का रखना है या कम कर सकते हैं? तो हाँ, आप वहाँ चाहें तो कम कर सकते हैं, लेकिन वो साइज आपका नौ बाई नौ इंची से कम नहीं होना चाहिए, तो ये ज़रूर ध्यान रखना है आपको, ठीक है। अब अगर हम दूसरे सवाल की बात करें तो वो ये है, क्या हमें अपने घर में पहले छत डालनी चाहिए या फिर हमें बाद में छत डालनी चाहिए और पहले Brick work करना चाहिए? देखो, Brick work का कहने का मतलब यह है कि आपके कॉलम भी खड़े हैं, Brick work भी आपने कर दिया है, उसके बाद छत डाली जाती है, छत में Beam जो होता है वो डाला जाता है, या फिर पहले कॉलम Beam छत डालने और उसके बाद पर्दे बनाने के तौर पे हमें अपनी दीवार खड़ी करनी चाहिए। तो देखो, दोनों ही तरीके से साइडों पे काम किए जाते हैं। कुछ लोग क्या करते हैं, पहले कॉलम Beam Slab कर लेते हैं, फिर दीवारें बनाते हैं, और कुछ लोग उसे उसका उल्टा करते हैं। लेकिन यहाँ पर मैं कहूँगा दोनों तरीके सही हैं, लेकिन अगर बात करें कौन सा तरीका आप कहाँ अपना सकते हैं, अगर कोई आपकी हाई राइज बिल्डिंग बन रही है, हाई राइज बिल्डिंग का मतलब कि कोई आप छः मंजिल, सात मंजिल, आठ मंजिल, दस मंजिल बना रहे हैं, तो फिर आपको पहले क्या करना है, कॉलम Beam Slab डाल लेना चाहिए और उसके बाद आपको उसमें अपना दीवारें बना लेनी चाहिए, ठीक है। ये बहुत सी कंडीशन पे डिपेंड करता है, एक बहुत ही मतलब डिटेल वीडियो हो जाएगी इसके लिए, वो हम कभी और बना देंगे, बट यहाँ पे आप ये कहेंगे। लेकिन अगर आप एक मंजिल दो मंजिल घर बना रहे हैं तो पहले आप कॉलम Beam साथ ही साथ लेके चल सकते हैं और बाद में आप छत डाल सकते हैं, ठीक है। इससे क्या होता है कि दीवार पर जब आप छत डालते हैं, Beam डालते हैं बाद में, तो क्या होता है कि जो दीवार और Beam रहता है उसमें अच्छी बॉन्डिंग पकड़ हो जाती है। और अगर आप Beam पहले डाल देते हैं और बाद में दीवार बनाते हैं तो कहीं ना कहीं थोड़ी सी उसमें जगह खाली रह जाती है जहाँ पे क्रैक आने के चांसेस हो जाते हैं।
तो अगर हम बात करें तीसरे सवाल की, तो वो ये है कि सर हमें अपने Beam में, यानी कि जो छत में Beam दिया जाता है या Plinth beam दिया जाता है, उसमें जो सरिया रहती है उसकी अगर हमें कहीं जॉइंट करना पड़ रहा है, यानी कि जैसे आप सभी जानते हैं कि ऐसा तो है नहीं कि पूरी एक ही सरिया पूरी बिल्डिंग की Beam को कवर कर ले, काट कटिंग या लैपिंग तो करनी पड़ती है, तो वो लैपिंग हम कहाँ देंगे। तो हम बात करें अगर मान लो कि बॉटम और टॉप, आपको मालूम है कि Beam में नीचे भी सरिया दी जाती है यानी कि बॉटम में, और टॉप में भी सरिया दी जाती है। तो अगर टॉप की लैपिंग की बात करें तो जैसे मान लो कि कोई बारह फीट का Beam है, ठीक है, उस Beam में सेंटर में आप ऊपर लैपिंग दोगे, यानी कि छः फीट के सेंटर में आप लैपिंग दे सकते हो। और अगर बॉटम की बात करें तो Beam से जस्ट कॉर्नर पे आप लैपिंग देंगे, Beam में कभी भी सेंटर में नहीं देना चाहिए। बस इतना ध्यान कर लो कि ऊपर अगर लैपिंग देनी है तो सेंटर में और बॉटम में लैपिंग देनी है तो साइड में, वो सेंटर में नहीं देनी है, ठीक है। ये चीज़ आपको क्लियर हो गई होगी। अगर हम बात करें अगर लैपिंग की, अगर मैं लंबाई की बात, वो लेंथ की बात कर लेता हूँ तो सरिया का पचास गुना, यानी कि अगर बारह एमएम के सरिया तो दो फीट लैपिंग आपको करनी पड़ेगी। तीसरे अगर नेक्स्ट सवाल की बात करें तो हमारा है वो ये कि हमें पहले पीसीसी करनी चाहिए या पहले हमें जो ईंट के रोड़े या पत्थर डालते हैं वो करनी चाहिए। अक्सर आपने देखा होगा साइडों पे कुछ लोग क्या करते हैं, पीसीसी करने से पहले वो कुछ पत्थर या ईंट के रोड़े वगैरह डालते हैं, कुछ जगह पे आपने देखा होगा। तो अगर मैं कहूँगा अगर आप अगर पीसीसी करने से पहले डाल रहे, अगर पीसीसी या फाउंडेशन में अगर आप रोड़े पत्थर डालने का यूज़ कर रहे हो तो पहले कर सकते हैं, बाद में करने की ज़रूरत नहीं है। या फिर आपको अगर आपकी जो मिट्टी है वो एक अच्छी हार्ड मिट्टी है तो आपको रोड़े पत्थर डालने की ज़रूरत भी नहीं है। अगर हम नेक्स्ट सवाल की बात करें तो वो ये है कि हमें अपने घर को एक मंजिल बनाना है और एक मंजिल घर के लिए हमें क्या लोड बेयरिंग घर बनाना ठीक रहेगा या फ्रेम स्ट्रक्चर बनाना ठीक रहेगा। देखिए इसका सवाल का जवाब देखो कुछ चीज़ों पे डिपेंड करता है। लोड बेयरिंग आप समझते हो ना, जिसमें कोई भी कॉलम नहीं होता, Beam नहीं होता, सिर्फ आपकी दीवारों पे छत डली होती है। और फ्रेम स्ट्रक्चर आप जैसे कि जानते ही हैं जिसमें कॉलम, फुटिंग, फाउंडेशन या कह सकते हैं कि Beam, छत सब कुछ होती है आरसीसी की। तो यहाँ पे मैं कहना चाहूँगा देखो लोड बेयरिंग अब हम अगर फ्यूचर को सोच के चलें तो वो ठीक नहीं है। अगर आप सिर्फ एक मंजिल घर बना रहे हैं जो कि बहुत सी चीज़ों पे डिपेंड करता है कि छोटा सा घर है या फिर हम कह सकते हैं कि उसमें ज़्यादा चीज़ें स्पै, स्पैन काफ़ी ज़्यादा नहीं है, छोटे-छोटे रूम है, तो आप बना सकते हैं। लेकिन अगर आप फ्यूचर को सोचें तो मेरे अनुसार आप उसमें फ्रेम स्ट्रक्चर बनाएं। बाकी लोड बेयरिंग बनाना चाहें सिंगल मंजिल के लिए तो बना सकते हैं। आज भी गाँवों में लोड बेयरिंग स्ट्रक्चर ही बनाए जाते हैं, लेकिन फ्रेम स्ट्रक्चर काफ़ी बेहतर रहता है, काफ़ी गुना उससे वो ठीक रहते हैं। अगर हम नेक्स्ट सवाल की बात करें तो वो ये है कि अगर मान लो हम एक घर को बना रहे हैं और हमारे घर में जो कॉलम दिए जाते हैं उन कॉलम में लैपिंग आती है, वो अच्छे से आपको पता है लैपिंग आती है, तो क्या हम उस लैपिंग से बच सकते हैं? उस उससे बचने के लिए सवाल यह है क्या हम एक बार में ही पंद्रह फीट की सरिया बॉटम से लेके टॉप तक छत तक लेके जा सकते हैं या नहीं? तो हाँ, आप बिल्कुल कर सकते हैं सर। यानी कि अगर कोई आपने बीस फीट की सरिया काटी या पंद्रह फीट की सरिया काटी, उसमें आपने नीचे से स्टार्ट किया और फिर बाद में जो भी आपकी छत की हाइट है उस हिसाब से अगर आप सरिया काटते हो टॉप तक लेके जा सकते हो तो बिल्कुल कर सकते हो, इसमें कोई ऐसा कुछ है नहीं। लेकिन थोड़ा सा क्या होता है वर्केबिलिटी पे थोड़ा असर होता है, यानी कि आपकी लेबर को परेशानी होगी, सरिया एकदम खड़ा करना, इधर उधर झुक झुकते हैं सरिया, जिस वजह से थोड़ा काम करने में प्रॉब्लम हो सकती है, बाकी कोई दिक्कत नहीं है।
अगर नेक्स्ट सवाल की बात करें तो वो ये है कि डीपीसी और Plinth Beam में क्या डिफरेंस है। देखो डीपीसी और Plinth Beam दोनों में बहुत डिफरेंस है, कुछ काम हद तक ठीक रहते हैं सेम थोड़े बहुत, लेकिन अगर हम बात करें डीपीसी की तो डीपीसी होती है डैम प्रूफ कोर्स, यानी कि ये एक ऐसी कोट होती है जो हमारे घर में सीलन को, नमी को ऊपर चलने से रोकने में मदद करती है। जैसे कि आप वीडियो में देख पा रहे हैं कि यहाँ पे एक डीपीसी दी हुई है, ये ऊपर नमी जाने में नहीं देती है, ठीक है, ये इसलिए यहाँ पे मदद करती है। तो क्या हमारा Plinth Beam डीपीसी, अगर हम बात करें Plinth Beam की, तो क्या हमारा Plinth Beam नमी को ऊपर जाने से नहीं रोकता है? तो मैं कहूँगा कि हाँ, वो भी बिल्कुल रोकता है, ठीक है। अगर मान लो देखो Beam का कितना फ़ायदा होता है, आपके जितने भी कॉलम होते हैं बिल्डिंग में, घर में, उनको आपस में बांधे रखता है, यानी कि एकजुट कर देता है, तो काफ़ी अच्छी मजबूती हो जाती है। दीवार अगर हम Plinth Beam पे टेकते हैं तो दीवार अगर मान लो ज़मीन बैठती है तो दीवार में किसी तरह की कोई क्रैक नहीं आएगी। और साथ ही साथ अगर Plinth Beam के फ़ायदे की बात करें तो जो नमी हमारी डीपीसी रोक रही है वही सेम हमारा काम Plinth Beam भी करता है, लेकिन इसके ऊपर डिपेंड करते हैं तब अगर मान लो आपने अगर Beam का साइज नीचे दिया है, थोड़ा डाउन है, और उसके ऊपर आपने मिट्टी जो घर में डाली है वो Plinth Beam से ऊपर डाली है, तो फिर आपको डीपीसी देना ज़रूरी हो जाता है। इसके ऊपर डिटेल में वीडियो तो जाके चैनल पे देख सकते हैं। अगर नेक्स्ट बात करें तो वो ये है कि पीओपी करने से पहले हमें छत में, सीलिंग में सॉरी, प्लास्टर करना चाहिए या नहीं, यह ज़रूरी है क्या? तो देखो अगर मैं बोलूँ ज़रूरी नहीं है बिल्कुल भी कि आप पीओपी करने से पहले सीलिंग में प्लास्टर करो, लेकिन अगर आप प्लास्टर करते हो तो काफ़ी अच्छी पकड़ हो जाती है। लेकिन अगर आप प्लास्टर नहीं करना चाह रहे हो तो फिर आपको छत में क्या होगा, सीलिंग में आपको हैकिंग करनी पड़ेगी। हैकिंग मतलब उसमें थोड़ा सा खुदरापन करना पड़ेगा, वो ग्लैंडर से कर सकते हैं, हैमर से कर सकते हैं, जैसा भी आप करोगे, क्योंकि हमारी सीलिंग जो होती है वो काफ़ी स्मूथ और चिकनी होती है और पीओपी जो रहती है उसको पकड़ चाहिए होती है, तो प्लास्टर थोड़ा रफ रहता है, तो रफ इस वजह से उसमें थोड़ा सा रफनेस मिल जाती है, इसलिए उसकी जो पकड़ रहती है पीओपी की वो अच्छे से हो जाती है। लेकिन अगर आप नहीं करना चाह रहे प्लास्टर तो नहीं कर सकते, ऐसा कोई ज़रूरी नहीं है। अगर नेक्स्ट सवाल की बात करें तो सवाल यह है कि फाइनल टेरिस यानी कि जो छत होती है हमारी, जो हमारी लास्ट छत होती है हमारे घर में, उसमें हमें छज्जा निकालना है तो कितना छज्जा निकालना ठीक रहेगा। देखो ये डिपेंड कुछ चीज़ों पे करता है कि आप उस छज्जे में सपोर्ट कितना दे रहे हो। सवाल में पाँच फीट पूछा गया है कि पाँच फीट निकाल सकते हैं क्या नहीं, तो बिल्कुल निकाल सकते हैं, पाँच निकाल सकते हैं, छः फीट निकाल सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको सपोर्ट भी देना पड़ेगा, उसके लिए आपको Beam निकालने पड़ेंगे लटक, उसमें सरिया वगैरह सारी चीज़ें पता करनी होगी, डालनी होगी, तभी आप कोई छज्जा निकालें। वरना नॉर्मली अगर बिना किसी Beam के छज्जा दे रहे हो या फिर लटक हिडन Beam, तो आप ढाई तीन फीट तक छज्जा निकाल सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। बाकी अगर आपको अपनी साइट के अनुसार पूछना है तो आप मुझे Instagram पे मैसेज कर सकते हैं, वहाँ पे अपनी राय रख सकते हैं और जो जिसमें आप मुझे ड्राइंग वगैरह सेंड कर सकते हैं, तभी मैं आपको बाकी डिटेल दे पाऊँगा। और अभी तक की वीडियो आपको अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं। अगर हम बात करें नेक्स्ट सवाल की तो वो ये है कि अगर हम किसी भी छत को डालते हैं, अक्सर आपने देखा होगा छतों में Slab कास्टिंग करते समय, कंक्रीट बनाते समय उसमें केमिकल यूज़ होता है, जैसे कि डॉक्टर फिक्सिट का, अल्ट्राटेक का केमिकल, ये इस तरह के केमिकल आते हैं, तो क्या हमें ये यूज़ करने चाहिए या नहीं? तो मैं मैं कहूँगा कि हाँ बिल्कुल यूज़ करने चाहिए, क्योंकि ये यहाँ पे क्या करता है कि हमारी जो कंक्रीट बनाई जाती है उसकी आ, मतलब कह सकते हैं उसको ड्यूरेबल बनाता है, उसको मतलब कह सकता है कि मजबूत बनाता है, उसकी स्ट्रेंथ को 10 परसेंट इंक्रीज़ कर देते हैं। साथ ही साथ अगर बात करें तो कोहेसिव बनता है, मतलब लोच में बनता है, मिक्सिंग काफ़ी अच्छी हो जाती है और कहीं ना कहीं क्रैक को भी रोकने में काफ़ी मदद मिलती है। और अगर बात करें यहाँ पे वाटर प्रूफिंग की, तो कुछ हद तक वाटर प्रूफिंग को भी ये हेल्प करता है उसको प्रिवेंट वाटर रोकने के लिए। अब ऐसा अगर तुम हम सोच तुम सोचो कि हंड्रेड परसेंट वाटर प्रूफिंग हो जाए तो ऐसा कुछ नहीं है, लेकिन इसके वाटर प्रूफिंग के अलावा और भी काफ़ी बेहतर काम होते हैं। तो मेरा रिकमेंड है कि आपको यूज़ करना चाहिए, चाहे आप किसी भी कंपनी का यूज़ करें। मैं ज़्यादातर यूज़ करता हूँ अल्ट्राटेक का, ठीक है। ये कुछ ऐसे सवाल थे जो हमें एक घर को बनाते समय पता होने भी चाहिए, और जिन लोगों की ये कमेंट आ रही थी, जिनको मैंने बताया है और उनको जो प्रॉब्लम थी वो कहीं ना कहीं उनको भी इसका सॉल्यूशन मिल चुका होगा। तो इस तरह की वीडियो आप देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब बिल्कुल करना। और कुछ लोगों की कमेंट ये भी आ रही थी कि हमें अपने घर में डोर फ्रेम कौन सी यूज़ करनी चाहिए, जैसे कि वुडन वाली या स्टील की या ग्रेनाइट की, तो उसके ऊपर मैं एक डिटेल वीडियो बनाऊँगा। अगर आपको चाहिए होगी तो बिल्कुल आप मुझे कमेंट में बताना, और प्लीज़ वीडियो को लाइक करके जरूर जाना और चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। Thank you for watching video, मिलता हूँ अपनी नेक्स्ट वीडियो में।